आज की प्रोटीन रिच डिश देखने के बाद आपको प्रोटीन की जुरूरत कभी नहीं पड़ेगी बहुत सारे विवेज ने रिक्वेस्ट किया था कि कुछ हेल्दी और नुट्रिशिस डिश में उनके साथ शेर करो तो आज में लेके आईँए एक सूपर हेल्दी सालेड जो की है प्रोटीन सालेड बिना टाइम वेस्ट करें चलो इसको बनाते तो प्रोटीन सालेड के लिए एक बाउल में लेंगे बॉयल चने इसको मैंने साथ से आट गंटे सोक करके बॉयल कर लिया है इस आरक ग्रेड सोर्स ओ वेजटेरियन प्रोटीन सालेक बनाने के लिए इनको एक बाउल में डाल लेंगे इनको हमें उतना ही बॉयल करना है कि इनकी उपर की लेर ना निकले ये थोड़े खिले खिले दिखें तो मैंने लगबग दो कप चने लिये हैं अब हम डाल रहे हैं अनदर रिच सोर्स ओफ प्रोटीन पनीर जिसे कि हम सब को पता है पनीर के अंदर प्रोटीन की मातरा भरपूर होती है उसके बाद डालेंगे 1 cup chopped tomatoes इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है फिर हम डालेंगे अपने salad के अंदर chopped onions उसके बाद बिना चिले nicely cut and diced cucumber विच इस अ गुट सोर्स ओफ फाइबर अब हम डालेंगे roasted peanuts अगें विच गिब्स उस high protein and healthy fat उसके बाद डालेंगे sprouts ये अंकुरित moon dal मैंने market से लिये है आप इसको बहुत असानी से घर पे बना सकते हैं डाल को एक राद भिगो के दिन बर सूती कपड़े में लपेट कर रखे आपकी डाल अंकुरित हो जाएगी अंकुरित होने से इसकी protein की मातरा और बढ़ जाती है लास्ली डालेंगे इसमें freshly chopped coriander leaves यानि की धनिया पत्ता protein salad की हमारी सभी high on protein ingredients डल गए हैं इस salad में डलने वाली एक-एक चीज हमारे लिए बहुत healthy है अब बनाएंगे हम इसके लिए seasoning उसके लिए एक बाउल में लेंगे एक चमच olive oil ये oil डालना optional है आप चाहें तो ना डाले ये salad को थोड़ा glossy look देता है and no doubt it is a very good oil as it contains high amount of antioxidants which are very good for us उसके बाद लेंगे एक चमच lemon juice again a good source of vitamin C to give it a little tangy taste उसके बाद लेंगे हम एक चमच नमक आधा चमच काला नमक एक चमच चाट मसाला और आधा चमच भुना हुआ जीरा थोड़ी सी काले मिट्ज टेस्ट के लिए and हाँ black pepper is also good source of iron अपनी seasoning को अब हम अच्छे से मिला लेंगे इससे हमारा salad बहुत ही चटपटा और पैपरी बनेगा इसको अब हम अपने बड़े वाले बाउल में फिला कर पोर कर लेंगे और ओपर से डालेंगे finely chopped green chilli यहाँ पर मैंने दो छोटी-छोटी हरीमिर्च ली है अब सभी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारी seasoning के flavor हमारे salad में अच्छे से मिक्स हो जाएं एक चीज का ध्यान रखें कि हमें सभी vegetables लगभग चने के साइज के ही कट करने हैं So that when you get a bite, you get a little bit of everything और छोली के साथ-साथ इसमें आप sprouted काले चने भी डाल सकते हैं अगर थोड़ा continental taste देना है तो Italian seasoning भी डाल सकते हैं तो लोग हमारा protein salad बनके तयार है feel free to add whatever you like जैसे कि dry fruits, fruits, pomegranate जो भी सबजी है fruit आप पसंद करते हैं आप इस salad के अंदर डाल सकते हैं हमारा high on protein salad बनके तयार है चलो इसको टेस्ट करते हैं कि ये बना कैसा जोब भी आप salad का नाम सुनते होगे तो आपके दिमाग में आता होगा कि कुछ फीका या फिर टेस्ट लेस होगा पर इस salad के साथ ऐसा बिलकुल लेंगे क्योंकि इसके नडला है अमचूर, लेमन और सॉल्ट जो कि इसको खुब चटपटा टेस्ट देर रहता है आप इस रेसिपी को जरूर बनाएं, खुद खाएं और दूसरों को भी खिलाएं और जब आप इसको बनाएं तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है आपको मेरी वीडियो पसंदा है तो मेरे चनल आशिमास किचन को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि मेरी सभी न्यू वीडियो की अप्लोड आपके पास उसी वक्त पहुंच आए मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में अंदल दें टेक केर गुडबाई एंद हापी कुकिंग विद आशिमास किचन